Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel freeknowldge1998 पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं T a Army की। जहां दोस्तों T a Army में इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की बात करने वाले हैं कि आपको T a Army में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। दोस्तों आप सभी को पता है कि दो हज़ार बीस में 2020 में T a Army rally bharti नहीं आई है। तो दोस्तों इसका जो भी नोटिफिकेशन अब जारी होगा वो अब जनवरी, जनवरी 2021 से ही T a Army bharti होना चालू होगा। दोस्तों कोई भी फेक नोटिफिकेशन की ओर आप ध्यान ना दें, क्योंकि दिसंबर माह में कोई भी अब टी ए, टी ए rally नहीं आना है। अब डायरेक्ट आपको टी ए की भर्ती 2021 में देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों आप, अब मैं आपको बता दूं कि अब जो भर्ती देखने वाली है, जो आपको 2021 में T a Army bharti जो देख, देखने को मिलने वाली है, उसमें कुछ नए रूल्स और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, आज हम उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो पर देंगे। तो दोस्तों पहले आपको मैं बोल दूं, बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि ऐसी ही आर्मी की अपडेट के लिए आपको आप हमारी वीडियो सही समय पर मिलती रहे। चलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी है T a Army के लिए। तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करें नंबर, पहले नंबर पर एजुकेशन सर्टिफिकेट की। दोस्तों यदि आप, और यदि आप दोस्तों ट्रेडमैन, ट्रेडमैन के पद के लिए यदि आप, टी, टी आर्मी भर्ती में ट्रेडमैन के लिए यदि आप रनिंग करने क-, करते हो या आप ट्रेडमैन की भर्ती पर जाना चाहते हो तो दोस्तों उसमें आपको टेंथ की टेंथ की जो आपकी वो रहती है अंकसूची रहती है वो आपको लगेगी। टेंथ पास आपकी एजुकेशन सर्टिफिकेट लगेगा। और यदि आप जीडी से जाना चाहते हो दोस्तों आपका टेंथ पास मांगेगा, उसमें टेंथ पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट लगने वाला है उसमें। अब हम सेकंड नंबर पर बात करें दोस्तों डोमिनिकल सर्टिफिकेट की। तो दोस्तों आपका स्थायी निवास प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। जहाँ दोस्तों आपने सही सुना, आपका स्थायी प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। और तीसरे नंबर पर दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट और चौथे नंबर पर है करेक्टर। तो ये भी आप बनवा लीजिएगा, क्योंकि कैरेक्टर सर्टिफिकेट हर छः महीने की छः महीने आपके चेंज होते रहते हैं, तो ये भी आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट ही बनवा लें। और दोस्तों अनमेरिड सर्टिफिकेट, दोस्तों अनमेरिड सर्टिफिकेट यदि आपके पास नहीं है तो प्लीज़ आप इसको बनवा लें, क्योंकि आने वाली भर्तियों में ये भी आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाले हैं। अनमेरिड सर्टिफिकेट यदि आपका नहीं है तो प्लीज़ अनमेरिड सर्टिफिकेट को आप बनवा लें। और दोस्तों एफिडेविट, ये तो हर आर्मी भर्ती हो, टीए भर्ती हो, जिले वाइज भर्ती हो, एफिडेविट आपको ऑल भर्तियों में काम आता है। तो एफिडेविट भी आप प्लीज़ करवा लीजिएगा, एफिडेविट आपको हर भर्ती में ले जाने के लिए बोल सकता है। और दोस्तों आपके पास आईडी प्रूफ होना बहुत ज़रूरी है। आपके पास या तो पैन कार्ड हो या फिर आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड, ये तीनों में से कोई एक आपके पास आईडी प्रूफ के लिए होना चाहिए। और दोस्तों और लास्ट पर आता है बीस फ़ोटो, आपको बीस फ़ोटो लगने वाली है इसमें, तो बीस फ़ोटो आप ध्यान से ले जाइएगा।
तो दोस्तों ये इतने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट थे जो कि आपको T a Army bharti में ले जाना बहुत ही ज़रूरी है और ये, ये आपको बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स होने वाले हैं जो कि आपको टी ए भर्ती में ले जाना अनिवार्य है। दोस्तों सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, आज नंबर पहला आपका आय प्रमाण पत्र, दूसरा जाति प्रमाण पत्र, तीसरा मूल निवास प्रमाण पत्र, चौथा आधार कार्ड या पैन कार्ड या फिर आपकी ये एजुकेशन सर्टिफिकेट। दोस्तों इन सभी में आपका एक नेम होना चाहिए, एक ही नेम होना चाहिए। जैसे कि दोस्तों मैं कोई भी एक नाम ले लेता हूँ, जैसे Ranjit, R A N J I T Ranjit और K U M A R Kumar. तो जैसे कि ये मैंने नाम लिखा हूँ दोस्तों, ये नाम आपके इन पांचों जो भी जो डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं सब में एक सा नेम होना चाहिए, अलग नेम नहीं होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों एक बार मेरा ही फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, मैं रैली भर्ती में गया था जो ज़िले वाइज रहती है, उसमें दोस्तों मेरा आधार कार्ड में अलग नाम था और जो मेरा फॉर्म में अलग नाम फ्लिप हो गया था और कास्ट सर्टिफिकेट में अलग नाम था और इसमें अलग नाम था। दोस्तों तो आपके पूरे जितने भी डॉक्यूमेंट सब है एक से नाम होने चाहिए, कोई भी मिसमैच नहीं होने चाहिए। यदि आपका नाम मिसमैच होता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यदि आपके ये फॉर्म अभी आपके फॉर्म में यदि अलग नाम या सरनेम दिया हो तो प्लीज़ आप उनको भर्ती के आने से पहले उनको सुधरवा लें। दोस्तों जैसे ही इसका नोटिफिकेशन जारी होता है कि कितने डेट को या कौन से तारीख को T a Army bharti आना है, तो हमारे चैनल पर आपको इस पर बहुत ही जल्द इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलने वाला है और सबसे पहले हम इसका नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों दोस्तों इतने डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको T a Army bharti में लेकर जाना है या फिर इतने डॉक्यूमेंट्स आपको बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है कि आपका नाम, नाम जो है सभी में एक सा होना चाहिए, अलग-अलग नहीं होना चाहिए। यदि अलग होंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों T a Army bharti की जानकारी मैं और आपको दूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो पर कि भर्ती कब आना है और क्या-क्या उसमें बदलाव किए गए हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों indian army की बहाली भी जल्दी देखने को मिलने वाली है, अभी चलने वाली है। अभी पंजाब के लुधियाना में आपको एक बहाली देखने को मिली है जिसमें बहुत ही बदलाव देखने को मिला है, उसका वीडियो में मैं बना दूंगा। तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और दोस्तों indian army और गवर्नमेंट जॉब की अपडेट हम अपने चैनल पर डालते रहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर देना। और मैं indian army का प्रीवियस पेपर भी लेकर आया हूँ जो कि आपको जल्दी हमारे चैनल पर देखने को मिलने वाला है। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कर देना।